सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा शाम के आ, सात बज चुके हैं, हम लाइव आ चुके हैं। फटाफट सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाए और जिनको भी नोटिफिकेशन मिल चुका है सभी मुझे चैट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करें। तो आप में से बहुत सारे हमारे नए कैडेट्स हैं जो 2024 में वो एनसीसी A, B और C Certificate का Exam देने वाले हैं। तो आप सभी कैडेट्स के लिए मैं वेपन ट्रेनिंग के ऊपर एक ऑब्जेक्टिव टेस्ट लेकर आया हूँ, एक ऑनलाइन टेस्ट लेकर आया हूँ। और आप में से बहुत सारे कैडेट्स है जिनके पास ना तो नोट्स है ना तो उनके पास Model Paper है। ये सारी चीजें आपको mission ncc ऐप में मिल जाएगा। गूगल प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल जरूर करना और एप्लीकेशन का यूज करना बहुत सिंपल है। और जिनका भी सपना है कि चाहे 2024 के पेपर में वो ए ग्रेड लेना चाहता है, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूं कि आप इस mission ncc BOOK को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को आज से शुरू कर सकते हो। ओके, तो बुक को ऑनलाइन ऑर्डर करके अपनी तैयारी शुरू जरूर कर देना। तो आ जाइए, सभी का स्वागत है और आज की हमारी इस क्लास को शुरुआत करते हैं। तो मैक्सिमम मार्क्स होंगे आज के 100 और समय होगा एक घंटे का। और पहला सवाल है बच्चों आप सभी के सामने, 5.56 mm इंसास के मैगजीन किसके द्वारा बनी होती है या इंसास मैगजीन कैसे बनी होती है? आंसर करेंगे, लोहे की बनी होती है, प्लास्टिक की बनी होती है, फाइबर की बनी होती है, उपरोक्त में से सभी। तो क्या आंसर मिलेगा आप सभी की तरफ से? आंसर करेंगे सभी, इंसास की जो मैगजीन है वो किसके द्वारा बनी होती है? Come on, you can do it everyone. और कौन बताएगा इसका सही जवाब? मैं सभी के चार्ट्स पढ़ रहा हूँ, बिल्कुल सही है। ऑल ऑफ the above कैसे होगा? प्लास्टिक, लोहा, कुछ अलग अलग आंसर मुझे आ रहा है। पायल गलत हुआ है बच्चा। Poonam good evening. And Pradeep लोहे की नहीं होती है। अजय कुमार शाबाश। उसी के साथ साथ राहुल यूपीएससी वेरी गुड। और किसके तरफ से आंसर आएगा इसका सही? बादल गौतम जय हिंद। शिवानी सिंह वेरी गुड, बिल्कुल सही है शिवानी। गुलाब मुंडा जय हिंद। मुकेश हरकुंवर एंड uh, उसी के साथ साथ पूजा उचे, हाँ वेरी गुड। जिन्होंने भी आंसर दिया है फाइबर, उन सभी का सही है। याद रखना इंसास की जो मैगजीन है वो हमेशा फाइबर की बनी होती है, फाइबर। ओके, फाइबर जो कि ट्रांसपेरेंट होता है, यानी कि आप बाहर से ही देख सकते हो कि इस मैगजीन में कितनी बुलेट्स बची हुई है। ओके, तो आंसर याद रखना fibre is the right answer. Suraj Yadav जय हिंद। मुस्कान गुलाब वीरा वीर राजपुर, चलो पालक। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, एलएमजी की लंबाई कितने मिलीमीटर की होती है? आपको एलएमजी की लंबाई बताना है एमएम में। 1200 एमएम, 1320 एमएम, 900 एमएम या 1130 एमएम। एलएमजी की लंबाई कितना एमएम की होती है? कौन बताएगा आंसर?
राहुल यूपीएससी वेरी गुड। उसी के साथ साथ अर्जुन गुप्ता बिल्कुल सही है। एंड uh, पूजा गलत कर दिया। और uh, आप ही में से आंसर दिया है शिवानी सिंह, बिल्कुल सही है, परफेक्ट। अजय कुमार एंड पायल वर्मा बिल्कुल सही आंसर है। चलो ट्राई करते जाओ सभी। आंचल कनौजिया है, उसी के साथ साथ सोनिया वर्मा, मुकेश राज, निशा गोस्वामी एंड गुलाब मुंडा, लूसीफर वाले भाई जहीन, मोहिनी चौहान है, पार्वती है, खुशी हरकुंवर। और किसके तरफ से आंसर आएगा? सर हम कैडेट नेहा सिंह है, यस यस, स्वागत है नेहा आपका। तानिया जैन वेरी गुड बच्चा, बिल्कुल सही है। क्या होगा? तो एलएमजी की जो लंबाई है आप सभी को पता होना चाहिए कि 1130 mm की होती है, 1130 मिलीमीटर की होती है। ओके बिल्कुल सही है, वेरी गुड निकिता जय हिंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल बच्चों, डिलक्स राइफल की कारगर रेंज कितनी होती है? Point two two deluxe rifle की इफेक्टिव रेंज आपको बताना है। Point two two deluxe rifle की कारगर रेंज कितनी होती है? तेईस गज है, चौबीस गज है, पच्चीस गज है या तीस गज है? कौन आंसर बताएगा आप में से इसका सही जवाब? चलो ट्राई करो सभी। Shivani Singh very good, Rahul UPSC शाबाश, सोनिया वर्मा, पूजा उचे, हरकुंवर, खुशी गुप्ता, मुकेश राज, तानिया जैन एंड अर्जुन गुप्ता, कीर्ति सैनी, जैन कीर्ति, निशा गोस्वामी, पायल वर्मा। और किसके तरफ से? अर्जुन गुप्ता, लूसीपुर वाले भाई, निकिता, पार्वती हरकुंवर। चलो बिल्कुल सही है सभी का। गुलाब, सूरज यादव, सत्यम सोनी एंड मुकेश राज बिल्कुल सही है। ठीक है, point two two deluxe rifle की कारगर रेंज कितना होगी बच्चों? पच्चीस गज। आप में से जिन्होंने भी आंसर दिया है सभी का सही है। The right answer is पच्चीस गज। ओके वेरी गुड। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। बच्चों राइफल पर कितने भागों पर नंबर लिखा होता है? राइफल पर कितने भागों पर नंबर लिखा होता है? सात भाग, पांच भाग, चार भाग या नौ भाग? आंसर करें। हरीश कुमार जय हिंद, अंकित भारती जय हिंद। राइफल पर कितने भागों पर नंबर लिखा होता है? किसके तरफ से आंसर आएगा सही जवाब? लूसीफुर वाले भाई perfect. Reena by Prajapati very good Reena, सही आंसर है। शिवानी सिंह गुड, राहुल यूपीएससी शाबाश, Ajay Kumar perfect, Prerna very good and उसी के साथ साथ uh, गुलाब मुंडा है एंड uh, पायल वर्मा, खुशी गुप्ता और uh, निशा गोस्वामी, पूजा उच्चे, निकिता, अर्जुन, मुस्कान यादव एंड सत्यम, सूरज। और कौन है बच्चा? बादल गौतम एंड आकांक्षा मौर्य जहीन एंड उसी के साथ साथ आ, ये कौन है भैया? अपना रील्स वाला भाई है, वाईडी रील्स वाला भाई, वो नाम चेंज कर दे यार, वहां पे अपना नाम लगा दे जो भी है तुम्हारा, तब मैं ले पाऊंगा ना। वो रील्स वगैरह अगर ऐसा नाम लूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा वो। बाकी सूरज, हरकुंवर, सभी की तरफ से आंसर मिल चुका है, बिल्कुल सही आंसर दिया है सभी ने। बच्चों सात भागों पर नंबर लिखा होता है। ओके, राइफल के कितने भागों पर नंबर लिखा होता है? सात भागों पर नंबर लिखा होता है और सभी की तरफ से सही आंसर मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, एक फायरिंग ग्रुप के एक ही लक्ष्य और निशाने पर चलाए गए राउंड्स के द्वारा बने क्षेत्र का केंद्र बिंदु क्या कहलाता है? ओके, एक फायरिंग ग्रुप के एक ही लक्ष्य और निशाने पर चलाए गए राउंड्स के द्वारा बने क्षेत्र का केंद्र बिंदु क्या कहलाता है? एमपीआई, लिम्बर अप, कैलिबर या पिस्टन? बैनेट पर, फोर साइड के पास एंड अपर सीलिंग कड़ी के पास and board now lever magazine. Okay, अच्छा board lever magazine, okay good, शाबाश, बिल्कुल सही है। एंड शिवानी बिल्कुल परफेक्ट। उसी के साथ साथ Arjun Gupta, Ajay Kumar sir NCC C section में किस टाइप का क्वेश्चन आएंगे? सी सेक्शन में मतलब खुशी में समझ नहीं पा रहा हूँ। C section means C certificate के एग्जाम में, सी के एग्जाम में या क्या, नहीं समझा मैं। सत्यम, प्रेरणा, रीना एंड लूसीफर वाले भाई, हरीश, पार्वती, निशा, पायल, हरकुंवर, मुस्कान, पूजा, सोनिया, खुशी एंड अजय। उसके बाद में मोहम्मद जैद भाई है अपने, सत्यम है, कमलेश वर्मा है और सूरज यादव है, Ankit Bharti, Nisha, Mukesh Raj, Rahul UPSC, Nikita, everyone good. Adarsh क्या होगा बच्चा? एमपीआई, वेरी गुड, सही है बच्चों। क्या होगा answer? The right answer is MPI. याद रखना मीन पॉइंट ऑफ इंपैक्ट। एक फायरिंग ग्रुप के एक ही लक्ष्य और निशाने पर चलाए गए राउंड्स के द्वारा बने क्षेत्र का केंद्र बिंदु क्या कहलाता है? एमपीआई, यानी कि mean point of impact. Okay चलो नेक्स्ट, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सिक्स। बच्चों कितने पोजीशन से फायर कर सकते हैं? फायरिंग के पोजीशन आपको बताना है, कितने पोजीशन से फायर किया जाता है? तीन पोजीशन, चार पोजीशन, दो पोजीशन या आठ पोजीशन। चलो क्या आंसर मिलेगा आपकी तरफ से? सर एफसीबीसी के बारे में भी पढ़ाओ। यस बिल्कुल अर्जुन भाई, एफसीबीसी के बारे में भी पढ़ाएंगे। आ, परसों वाली क्लास चलेगी एफसीबीसी के ऊपर। अजय कुमार क्या आंसर होगा? लूसीफर वाले भाई सही है। Shivani Singh good and Bindiya Goswami very good and Satyam Kumar, Satyam Soni सही है और कमलेश वर्मा, रीना भाई, और सोनिया वर्मा है, अर्जुन है, निशा है, अजय है, उसके बाद में पार्वती, मुस्कान, आदर्श और खुशी है, उसके बाद में सुमानता है, कीर्ति है, आंचल, भारती, गुलाब, अनिरुद्ध है, है ना। प्रेरणा, प्रेरणा ने यहाँ पे बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर भी बता दिया है। अजय बिल्कुल सही है बच्चा। क्या आंसर होगा? तो फायरिंग के पोजीशन आपको पता है कि चार पोजीशन से फायर किया जाता है, ठीक है, standing position, sitting position, kneeling position and laying position, ठीक है, यानी कि खड़े होकर, बैठकर, लेटकर और घुटनों के बल बैठकर। तो this are the four position, चार पोजीशन है, इन चार पोजीशन से फायर किया जाता है। शेराउद्दीन वेरी गुड, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है सभी का, very good and excellent. Next बच्चों, अगला सवाल है आपके सामने, इंसास का फुल फॉर्म आप सभी को बताना है कि इंसास का फुल फॉर्म क्या होता है। Indian new small arm system, Indian small arm system, Indian national small arm system या Indian new small army system. The perfect answer is, आपके तरफ से क्या मिलेगा? इंसास का फुल फॉर्म कौन बताएगा आप में से सही? Uh, Nikita, what is the full form of INSAS? INSAS का फुल फॉर्म कौन बताएगा आप में से? और यहाँ पे आंसर दिया है सत्यम यादव, बिल्कुल सही है सत्यम, अर्जुन अर्जुन गुप्ता, अंकित भारती और रीना बाई, उसके बाद में अजय कुमार, सोनिया वर्मा, शिवानी सिंह एंड सत्यम सोनी। और उसके बाद में खुशी, रॉन्ग आंसर हुआ है बच्चा। बाकी अर्जुन, सुमानता, मुस्कान यादव, अनिरुद्ध है, गुलाब है, प्रेर आ, प्रेरणा आंसर गलत हुआ है, निशा गोस्वामी सही है, बाकी लूसीफर वाले भाई बिंदिया एंड निकिता, गुलाब, मुकेश, क्या आंसर है? चलो आ, गोविंद कुमार जय हिंद। तानिया क्या आंसर होगा बच्चा? तानिया आंसर गलत हुआ है एंड बाकी शेराउद्दीन आंसर गलत हुआ है, सागर वर्मा सही है, ठीक है। मतलब यहाँ पे कुछ गिने चुने बच्चों ने आंसर दिया है, तो इसका सही जवाब होगा इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम, ठीक है, याद रखना option B is the right answer, Indian small arm system is the right answer, option B होगा इसका सही जवाब, ओके, याद रखना। सतीश एनडीए पाल जय हिंद। और बहुत सारे बच्चे न्यू, कोई नेशनल, ये सारी चीजें लगाता है, बट अभी आप इस इसे आप याद रख लेना। पायल सर ये क्वेश्चन कंफ्यूज, अरे इसमें कंफ्यूजन वाला कोई नहीं है, Indian small arm system, okay, अभी याद रखना। नेक्स्ट बच्चों, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर एट आप सभी के सामने, एसएलआर का फुल फॉर्म क्या होता है? Full form of SLR, SLR का फुल फॉर्म आपको बताना है। चलो सर मेरे पीआई स्टाफ ने ये नहीं पढ़ाया, ओके खुशी, आ, तो याद रखना बच्चा एसएलआर का फुल फॉर्म होता है, सॉरी इंसास का Indian small arm system, okay, याद रखना वही जो है वह इंसास का फुल फॉर्म होता है। जहां तक, क्योंकि ये चीजें मैंने ऑफिशियली आंसर शीट में देखा है, अगर आप चाहते हो तो मैं वो ऑफिशियल आंसर शीट आपको दिखाता हूँ, काश वो मुझे मिल जाए ऑफिशियल आंसर शीट।
ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर, चलो तब तक आप सभी आंसर बता दीजिए मुझे। आ, मैं देखता हूँ कि अगर वो काश मुझे मिल जाएगा तो बहुत अच्छा है। सी में देखा था हमने, सी सर्टिफिकेट का वो पेपर है, आ, यही है वो, नहीं ये नहीं। चलो तब तक आंसर बताओ सभी, क्या आंसर होगा? एमपी का है ना ये आंसर शीट, ओके शायद इसी में देखा होगा हमने। चलो तब तक आंसर बताएंगे। एसएलआर का फुल फॉर्म ये होता है आपका ओरिजिनल पेपर, ठीक है। ये ओरिजिनल पेपर हम आगे चल के डिस्कस करेंगे, अभी नहीं। आ, ओके बच्चों, ये जो है ना, एक बात याद रखना, एक बात मेरे याद रखना, ठीक है, जितने भी बच्चे कंफ्यूजन में, ओके, ये चीज मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये पेपर है यूपी का, कहाँ का है ये है सी सर्टिफिकेट का ओरिजिनल पेपर। ओके, ये क्या है बच्चों, आपके सामने जो देख रहे हो ना आप, आपके आंखों के सामने, ये है ओरिजिनल पेपर और ये ओरिजिनल पेपर की है आंसर शीट। क्या है ये? है ओरिजिनल पेपर की आंसर शीट। ओके, और ये आपको कहीं पे इधर उधर नहीं मिलेगी, याद रखना ये चीजें। अब यहाँ पे ये 2020 का पेपर है, 2020 का पेपर जब बनाया गया तो यहाँ पे एक सवाल पूछा गया, ठीक है, वेपन ट्रेनिंग में, वेपन ट्रेनिंग में एक ऑब्जेक्टिव टाइप वाला सवाल पूछा गया बच्चों, वो है कि इंसास का पूरा नाम क्या होता है, फुल फॉर्म ऑफ इंसास। यहाँ पे देखिएगा सभी, अगर देख दिखाई दे रहा है सभी को, यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया कि इंसास का पूरा नाम क्या होता है। अब यहाँ पे क्लियरली आंसर शीट में लिखा है Indian small arm system. Okay भैया, इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम। और भैया जब ये ओरिजिनल पेपर है सी का, ठीक है, सी का पेपर सीओ साहब के द्वारा, ठीक है, जो ब्रिगेडियर साहब होते हैं, जो आपके बड़े अधिकारी होते हैं, मेजर जनरल रैंक के जो अधिकारी होते हैं, उनके द्वारा पेपर को निकाला जाता है, ठीक है, जो बड़े अधिकारी होते हैं उनके द्वारा इस पेपर को निकाला जाता है, कोई छोटा मोटा आदमी इस पेपर को नहीं निकालता है। ओके, पहली बात तो वो पहले वेरीफाई करते हैं अच्छी तरीके से, क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है, फाइनल तब जाके इस पेपर को जो है वो आपके लिए सी का लॉन्च किया जाता है। तो इसमें उन्होंने लिखा है कि इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम, ठीक है, ये आंसर उन्होंने लिखा है। तो इसलिए मैं सभी को यही बताता हूं, अगर भैया ये आंसर गलत है तो फिर जो यूपी के जो डायरेक्टर साहब है, ठीक है, जो आपके स्टेट डायरेक्टरेट के जो भी हेड है, उन्होंने जो पेपर बनाया होगा फिर उन्होंने गलत बनाया होगा, ठीक है। तो इसलिए याद रखना, ये जो मैं आपको दिखा रहा हूं यहाँ पे क्लियरली ऑफिशियल आंसर शीट में ये लिखा है इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम, और इस तरीके से ये आंसर्स लिखे होते हैं, याद रखियो सभी, ठीक है। इनके बारे में हम आगे चल के डिस्कस करेंगे, पेपर कैसे होता है, क्या होता है। बस पहले अभी हम ऑब्जेक्टिव टाइप के कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं।
चलो, तो एसएलआर का फुल फॉर्म आपके तरफ से क्या आंसर होगा? एसएलआर का फुल फॉर्म तो आप सभी ने आंसर कर ही दिया है। The right answer is self loading rifle is the right answer. Okay, SLR का फुल फॉर्म क्या होता है? Self loading rifle is the right answer. बिल्कुल सही है, परफेक्ट है, वेरी गुड, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है 5.56 mm इंसास राइफल का कैलिबर कितना होता है? इंसास का कैलिबर आप सभी को बताना है। Point two two inch, seven point six two M M, five point five six M M या point three zero three inch. आपको आंसर बताना है इंसास राइफल का कैलिबर कितना होता है, इंसास का कैलिबर। हेटवी बच्चा आंसर तो आप दे रहे हो, लूसीफर वाले भाई। आ, शिवानी का बिल्कुल सही आंसर है और आ, आप ही में से यहाँ पे आंसर दिया है। आ, सत्यम सोनी का बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद में आदर्श तिवारी है, अंकित भारती, हेटवी गलत कर दिया आपने। शेराउद्दीन है, आर्मी लाइफस्टाइल वाला भाई है, आदर्श, सुमानता एंड अजय कुमार का सही है। उसके बाद में सतीश इंडिया पाल एंड लूसीफर वाले भाई उसके बाद में नीचे दिया है ना। सत्यम यादव, पार्वती, खुशी, प्रेरणा, अंकित, सभी ने आंसर कर दिया है। सागर, चलो Gulab, Adarsh, everyone. Sir NCC C का सिलेक्शन में, अच्छा सी के सिलेक्शन में कैसे? सी के सिलेक्शन में बेसिक जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बट आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी आपने बी का एग्जाम दे रखा है तो खुशी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बस आप उनको बोलना है कि सर ऑलरेडी मेरा बी सर्टिफिकेट हो चुका है, तो आपको एडमिशन मिल जाएगा, कोई आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेंगे वहां पे। निकिता, गुलाब एंड निशा, क्या आंसर होगा? The right answer is 5.56 mm। भैया ये चीजें भी आपको लगानी है, 5.56 mm, ठीक है। इस तरीके से आप सभी को ये लिखना भी है, याद रखियो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 बच्चों, एसएलआर राइफल की कारगर एसएलआर राइफल की आपको लंबाई बताना है, length of SLR rifle, SLR rifle की लंबाई। सर मेरे को भी बी का है, ओके यशु एंड uh, कांता, चलो आंसर करो। एसएलआर राइफल की लंबाई 46 इंच, 47 इंच, 45 इंच या 50 इंच। एसएलआर की लंबाई आप सभी को बताना है और आप सभी के सामने यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ एसएलआर, पर चलो एटवे, हरकुंवर एंड यशु एंड उसके बाद में पायल वर्मा गलत कर दिया, सोनिया वर्मा सही है, मुस्कान यादव सही है, शेराउद्दीन सही है, सतीश पाल, निशा गोस्वामी, पार्वती मुंडा, हरकुंवर, उसके बाद में राहुल यूपीएससी, क्या आंसर होगा? संदीप कुमार जैन, प्रेरणा, सुमानता, अंकित, आदेश एंड मीरज वाले भाई है। आ, उसके बाद में पालक पांडे क्या है? 4.6 इंच, सागर सही है, बाकी गुलाब एंड uh, Adarsh, Prerna, Ajay, very good. जिन्होंने भी आंसर दिया है 45 इंच, उन सभी का सही है। जो सेल्फ लोडिंग राइफल है उसकी जो लंबाई है वो है 45 इंच, याद रखियो 45 inch is the right answer. Next आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 11 वो है कि एलएमजी का फुल फॉर्म क्या होता है? फुल फॉर्म ऑफ एलएमजी, आप में से कौन बताएगा एलएमजी का full form? Full form of LMG, come on guys you can do it. The full form of LMG कौन है जो आप में से सही आंसर बताएगा? Shivani Singh, very good. And उसी के साथ साथ आंसर देने वाला है आप ही में से लूसीफर वाले भाई, गुड। तानिया है, अजय कुमार है और अनुराग पांडे, उसी के साथ साथ हर कुंवर है, राहुल यूपीएससी सही है, प्रेरणा, अंकित भागेल एंड पायल वर्मा, चलो शेराउद्दीन है, गुलाब भाई है, कमलेश वर्मा है एंड और कौन है आंसर देने वाला सभी? अर्जुन, सतीश इंडियपाल और प्रेरणा, एवरीवन। एलएमजी का फुल फॉर्म क्या आएगा आपकी तरफ से? निशा, हेटवी, कांता, बिल्कुल सही है बच्चों। Light machine gun is the right answer, यानी कि पहला होगा बच्चों इसका लाइट मशीन गन, ओके, यानी कि option A is the right answer, light machine gun, ठीक है, लाइट मशीन गन। खुशी सही है, Meeraj, Palak, everyone good. Next बच्चों, सीक्यूबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Question number 12, question number 12, full form of CQB, CQB का फुल फॉर्म क्या होता है? किसके तरफ से सर? 28 को, 28 को 48 में भर्ती था, अच्छा 24 को 48 में भर्ती था, ओके। सीक्यूबी का फुल फॉर्म क्या होता है? कौन आंसर बताएगा आप में से? आ, शिवानी, वेल ट्राई एंड उसी के साथ साथ सत्यम यादव आंसर गलत हुआ है और uh, मुकेश का सही है क्या? गलत आंसर हुआ है। और राहुल यूपीएससी सही है एंड uh, और कौन आंसर देगा आप में से इसका सही जवाब किसके तरफ से आएगा? चलो ट्राई करो सभी, सभी के चार्ट्स में देख रहा हूं, जितने भी आप सभी दिख रहे दे रहे हो ना आंसर, बस ऐसा नहीं कि हर हर आंसर में आपका नाम तो नहीं ले सकता हूँ, ठीक है, हर क्वेश्चन में नाम नहीं ले सकता हूँ, क्योंकि अगर सभी के नाम लेने लग जाऊंगा तो भैया दिक्कत हो जाएगा ना, तो बीच बीच में मैं लेता रहूंगा।
सर सी वालों का भर्ती क्यों नहीं किए? लूसीफर वाले भाई समझ नहीं पाया मैं। बाकी सीक्यूबी का क्या होता है बच्चों? Close quarter battle is the right answer. C Q B, ठीक है। सी का मतलब हुआ क्लोज, क्यू का मतलब हुआ क्वार्टर एंड बी का मतलब हुआ बैटल, यानी कि close quarter battle is the right answer. C Q B का क्या होगा? Close quarter battle is the right answer. Okay good, excellent, सभी बच्चे बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह, एलएमजी की मजल वेलोसिटी कितने फीट प्रति सेकंड की होती है? आंसर करेंगे। सुबिराज भैया जय हिंद, कैसे हो भाई? बहुत दिनों के बाद आए हो। हम तो बढ़िया है, आप सुनाओ कैसे हो? एंड uh, uh, चलो the right answer is everyone, LMG की मजल वेलोसिटी आप सभी को बताना है। अजय कुमार, शिवानी सिंह एंड हेटवी शेराउद्दीन है, लूसीफर वाले भाई, तानिया और दीक्षा मिश्रा है और सतीश एंड मुकेश, अंकित, आदर्श और प्रेरणा, उसके बाद में अनामिका शुक्ला, पालक है, सोनिया है, पायल है, खुशी है, आंचल है, पूजा है, मुस्कान यादव, सागर, निशा गोस्वामी, सभी बच्चे, गुलाब वगैरह, ऑलमोस्ट सभी ने आंसर कर दिया है। तो बच्चे इसका आंसर क्या होगा? 2700 फीट प्रति सेकेंड is the right answer, ठीक है। 2700 फीट प्रति सेकेंड is the right answer. अब आप में से कोई बताएगा कि बच्चा मजल वेलोसिटी का मतलब क्या होता है? मजल वेलोसिटी, अगर ये वर्ड्स आपके दिमाग में या कभी आपको ऐसे दिखाई देता है मजल वेलोसिटी, तो इसका मीनिंग आपके दिमाग में क्या आएगा? मतलब आप इससे क्या समझोगे? मजल वेलोसिटी होता क्या है? किसे पता है आप में से बताओ कि बच्चा मजल वेलोसिटी होता क्या है। जब भी आपके आंखों के सामने ये मजल वेलोसिटी इस तरीके से वर्ड्स अगर आएगा तो क्या आपको इसका आंसर पता है कि ये मजल वेलोसिटी होता क्या है? अगर किसी को पता है तो मुझे बता दो, अगर नहीं पता है तो मैं ही बता देता हूं कि ये मजल वेलोसिटी होता क्या है। ओके चलो आंसर करेंगे, अगर किसी को पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता है चलो। यस निशा गोस्वामी, और और किसके तरफ से? बाकी किसी को नहीं पता है? चलो ओके भाई, जिसको नहीं पता है उन्हें सभी को मैं बता देता हूं कि अब अब से आप कभी इसको भूलोगे नहीं। ओके चलो, अब आप कभी भी इसे भूलोगे नहीं, याद रखना। अभी मैं आप सभी को बता देता हूं तो आप कभी भी जो है वह इसे भूलोगे नहीं। चलो अभी आपको इसका मैं डिटेल में समझा देता हूं।
ओके, चलो फॉर एग्जाम्पल के लिए ये है बच्चा हमारा हथियार है, ठीक है। ये क्या है? ये है हमारा एलएमजी लाइट मशीन गन। ये क्या है? ये है हमारा हथियार लाइट मशीन गन, आप सभी के सामने है। मैंने इसको जूम भी कर दिया है, देख रहे हो आप, ठीक है। ये क्या है बच्चा? LMG light machine gun. Okay, जैसी आप यहाँ से ट्रिगर दबाओगे, ठीक है, यहाँ पे इसका ट्रिगर है, जैसी आप ट्रिगर दबाओगे, जैसी आप गोली चलाओगे, इसमें से जो गोली निकलेगी, इसमें से यानी कि जो राइफल का मजल है, ठीक है, ये जो राइफल का मजल है, जो राइफल का मुंह है, राइफल के मुंह से जो गोली निकलेगी और ये जो गोली है वो अपने टारगेट तक जाएगी। भैया ये है टारगेट, ठीक है, ये राइफल से, राइफल के मुंह से निकली हुई गोली और भैया ये टारगेट, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा, ठीक है, ठीक है, उसकी जो रफ्तार होगी, ये जो बुलेट है वो अपने टारगेट पर जाके कितने समय में लगती है, उसके स्पीड को बोला जाता है मजल वेलोसिटी, याद रखना, ठीक है। ये जो राइफल के मुंह से जो गोली निकली है ना, उसकी जो स्पीड होती है, उसकी जो रफ्तार होती है, उसकी जो गति होती है, जो टारगेट पर जाके लगती है, उसको, उसके बीच के टाइम को क्या बोला जाता है? मजल वेलोसिटी। समझ में आया सभी को? ठीक है, मान लो भैया आप सभी उस साइड में हो, ठीक है, मैं इस साइड में हूं, आप यहाँ पे हो, और मैंने कुछ चीज आप तक फेंकी है, ठीक है, मान लो मैंने मेरे हाथ से कुछ चीज आप तक फेंकी है, वो आप मेरे पास की चीज आप तक कब तक पहुंचती है, उन उन दोनों के बीच में लगने वाला जो टाइमिंग है, ठीक है, वो होता है मजल वेलोसिटी। ओके, तो राइफल के मुंह से जो गोली निकली है और वो मुंह से निकली हुई गोली अपने टारगेट पर लगती है, तो उन दोनों के बीच में जो समय लगेगा वो कहलाएगा मजल वेलोसिटी। ओके, तो भैया तो जब भी एलएमजी से फायर होता है तो इसकी जो मजल वेलोसिटी है 2700 फीट प्रति सेकेंड। भैया देख लो, 2700 फीट प्रति सेकेंड की रफ्तार से गोली निकलती है, तो गोली की रफ्तार देखो कितनी होगी, गोली की रफ्तार देखो कितनी होगी, 2700 फीट प्रति सेकेंड के हिसाब से एक सेकंड में कितना जाती है, एक सेकंड में जाएगी वो 2700 फीट दूरी पार करेगी एक सेकंड में। तो इसलिए भैया देखो, याद रखना सभी। चलो आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट एलएमजी की मजल वेलोसिटी 2700 फीट प्रति second. Next question, next question है भैया 7.62 mm एसएलआर के मैगजीन में कितने राउंड्स भरे जाते हैं? एसएलआर के मैगजीन में कितने राउंड्स भरे जाते हैं? सभी आंसर करेंगे, जिसको भी पता है अच्छी बात है, जिसको नहीं पता है मैं आंसर बता देता हूँ। चलो, एसएलआर के मैगजीन में कितने राउंड्स भरे जाते हैं और कौन बताएगा आप में से सही जवाब? Come on, you can do it everyone, fast. सही आंसर दे रहे हो सभी, किसी का कोई गलत नहीं है, बस पूरा आंसर आप सभी को बताना है।
अरे यार वन मिनट, चलो ट्राई करो सभी, मैं सभी के चार्ट देख रहा हूं, आप में से कौन बताएगा इसका सही जवाब? एसएलआर राइफल, ठीक है, एसएलआर राइफल का मैगजीन कैपेसिटी आप सभी को बताना है, कितनी होती है एसएलआर की मैगजीन कैपेसिटी? वेरी गुड, सही है, और सभी बच्चों ने आंसर भी दे दिया है। तो बच्चों आप सभी के सामने ये है 7.62 mm एसएलआर, यानी कि सेल्फ लोडिंग राइफल, ठीक है, ये है एसएलआर, आप सभी देख लो ऐसे एसएलआर होता है। और इसकी जो मैगजीन कैपेसिटी है, ठीक है, ये है इसकी मैगजीन, ये क्या है बच्चों, ये है इसकी मैगजीन, यहाँ पे एक काला वाला पार्ट देख रहे हो ना, ये है इसकी मैगजीन। और इसकी मैगजीन कैपेसिटी कितनी है, तो आ, याद रखना 20 राउंड प्रति मिनट, सॉरी इसमें क्या होता है 20 राउंड भरे जाते हैं। इसकी जो मैगजीन कैपेसिटी है वो है 20 राउंड्स की, 20 राउंड की, यानी कि इसमें 20 गोलियां भरी जाती है, 20 बुलेट्स को भरा जाता है, ठीक है। देखो ये इसमें 20 गोलियां, 20 गोली की कैपेसिटी है, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं है, 20 गोलियां आप इसमें भर पाओगे। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पॉइंट टू टू डिलक्स राइफल की लंबाई आप सभी को बताना है, point two two deluxe rifle की लंबाई किसके तरफ से आंसर आएगा? Point two two deluxe rifle की लंबाई, चलो point two two deluxe rifle की लंबाई कौन बताएगा आप में से? Come on guys, you can do it. The right answer is, आप में से कौन बताएगा point two two deluxe rifle की लंबाई? चलो point two two deluxe rifle की लंबाई कौन है वो शेर आप में से बताएगा? बिल्कुल सही है, परफेक्ट, ओके। देखो यहाँ पे आप में से बहुत ज्यादा बच्चे गड़बड़ कर रहे हैं, ठीक है, आप में से बहुत ज्यादा बच्चे यहाँ पे कोई बोल रहा है 45, कोई बोल रहा है 43, आप में से कोई बोल रहा है, देखो सुकुमार ने बोला है 45 और कोई 43 बोल रहा है, कोई 45 बोल रहा है, यानी कि अभी भी आपके दिमाग में ये डाउट बसा हुआ है। इस डाउट को मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है, इस डाउट को मैं अभी एक मिनट में क्लियर कर देता हूँ। सभी बच्चे यहाँ पे देखोगे बच्चों आपके सामने है point two two rifle. Point two two rifle के पॉइंट टू टू राइफल दो प्रकार की होती है बच्चों, याद रखना, ठीक है। पॉइंट टू टू राइफल दो प्रकार की होती है, एक को बोला जाता है एम के फोर, एक को क्या बोला जाता है बच्चा, M K four, okay, M K four rifle. और दूसरी को क्या बोला जाता है, दूसरी को बोला जाता है डिलक्स। क्या बोला जाता है, दूसरी को बोला जाता है डिलक्स। अब इसमें से जो आपका एम के फोर है, ठीक है, इसमें से जो आपका एम के फोर है, इसकी जो अगर हम बात करेंगे लंबाई, तो इसकी लंबाई होगी बच्चा 45 इंच, ठीक है, एम के फोर, ठीक है, जो एम के फोर वाला है इसकी लंबाई होगी 45 इंच। और बच्चा जो डिलक्स है ना, जो डिलक्स ये वाला, तो ये डिलक्स का होगा 43 इंच। तो अभी कोई कंफ्यूजन में नहीं होगा, ठीक है। जो एम के फोर वाली है उसका 45 और जो डिलक्स है उसका 43 इंच। क्लियर है सभी का? अब किसी के भी दिमाग में डाउट नहीं होना चाहिए, चाहे जो भी हो जाए, नो डाउट। ओके, इसकी लंबाई पूछा है भैया, यहां से लेकर यहां तक पूरी लंबाई कितनी है? 45 और 43, बस दो इंचेस का फर्क है, याद रखना। डिलक्स, यस बिल्कुल, यशु डिलक्स 43 और एम के फोर जो है वो 45। क्लियर है सभी का? एवरीवन, एवरीवन क्लियर है सभी? अगर क्लियर है तो बता दो, ठीक है। ये सारी चीजें ऑलरेडी मैंने पढ़ा रखी है भैया, आ, मतलब ये सारी चीजें हमने दो तीन साल पहले ही पढ़ा रखा है। चलो ये तब के फोटोज है हमारे पुराने, दो दो साल पहले के फोटोज है ये वाले। देखो पहले दो साल पहले ऐसे थे हम, अभी ऐसे हो गए। नेक्स्ट, तो यहाँ पे आपने आंसर कर दिया है, the right answer is 43 inch. Okay, deluxe का क्या होगा? 43 इंच। नेक्स्ट, अगला सवाल आपके सामने। आ, सर आपका क्लास कल से देख रहा हूँ। ओके भाई, ओके चलो बच्चों, अगला सवाल है कि पॉइंट टू राइफल का सामान्य दर कितने राउंड प्रति मिनट का होता है? पॉइंट टू राइफल का जो नॉर्मल रेट है वो कितने राउंड प्रति मिनट का होता है? दस राउंड है, पांच राउंड है, पंद्रह राउंड है या बीस राउंड है? पॉइंट टू टू का नॉर्मल रेट, लूसीफर वाले भाई गलत कर दिया, नॉर्मल, नॉर्मल का मतलब है सामान्य, ठीक है। अगर आपके पास पॉइंट टू टू राइफल है और इस राइफल से अगर आप फायर कर रहे हो तो भैया इसका जो नॉर्मल रेट होगा वो कितना होगा? किसके तरफ से आंसर आएगा आप में से? पॉइंट टू टू राइफल का जो नॉर्मल रेट होगा वो कितना होगा? ठीक है, जैसे कि मान लो ये आपका पॉइंट टू टू राइफल है, ठीक है, ये क्या है, एक मान लो पॉइंट टू टू राइफल है और इसके थ्रू आप फायर कर रहे हो, तो भैया इसका जो नॉर्मल रेट ऑफ फायर होता है वो होता है पांच राउंड। यानी कि अगर आप एक आपके हाथ में ये राइफल को दे दिया है, मान लो आपके हाथ में ये राइफल को मैंने दे दिया है, ठीक है, क्या कर दिया है, आपके हाथ में मैंने इस राइफल को दे दिया है और भैया मैंने यहाँ पे एक मिनट का टाइम लगा दिया है, ठीक है, एक मिनट का टाइमर लगा दिया है और आपको बोल दिया है कि भैया करो फायर, आप कितना फायर करते हो। ओके, तो आप अगर फायर करोगे एक मिनट में, एक मिनट में आप आराम से बिना किसी देरी से आराम से मस्त जो है पांच गोलियां आप इससे फायर कर सकते हो, पांच राउंड फायर कर सकते हो, उससे ज्यादा नहीं कर पाओगे आराम से, ठीक है, नॉर्मल में, नो कोई टेंशन, नो कोई झंझट, ठीक है, आराम से फायर करो, एक मिनट में पांच राउंड सफिशियंट होता है, ठीक है। तो इसलिए याद रखना नॉर्मल रेट ऑफ फायर कितना है बच्चों, पांच राउंड प्रति मिनट। और एक बात, जो रेट ऑफ फायर होता है, ठीक है, रेट ऑफ फायर यानी कि रेट ऑफ फायर, फायर का दर, rate of fire it means fire का दर। फायर का दर हमेशा एक मिनट में काउंट किया जाता है, सभी बच्चे याद रखना। फायर का जो दर होता है वो हमेशा एक मिनट में काउंट होता है। क्या होता है? फायर का दर हमेशा एक मिनट में काउंट होता है कि आप एक मिनट में कितनी गोलियां फायर करते हो, एक मिनट में कितनी बुलेट्स फायर करते हो। अभी मैंने यहाँ पे आपको पॉइंट टू का बताया, ठीक है। उसके बाद में एसएलआर का अलग है, इंसास का अलग है, एलएमजी का अलग है, ठीक है। उसके बाद में इंसास एलएमजी का अलग है, एके फोर्टी सेवन का अलग है। यानी कि जितने भी अलग अलग हथियार है उनका अलग अलग रेट ऑफ, जो रेट ऑफ फायर होता है वो अलग अलग होता है एक मिनट का। ओके चलो नेक्स्ट। तो इसलिए इसका आंसर होगा पांच राउंड प्रति minute is the right answer. अगर इसका बात करेंगे रैपिड, अब इसमें ही एक आता है नॉर्मल और एक आता है बच्चों रैपिड। तो रैपिड के बारे में मैं बताता हूँ नेक्स्ट, इसमें बताता हूँ, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर तेरह बच्चों, एसएमसी का फुल फॉर्म क्या होता है? एसएमसी का फुल फॉर्म क्या होता है? एसएमसी, चलो आंसर करेंगे एसएमसी का फुल फॉर्म। एसएमसी का फुल फॉर्म क्या होता है आप में से आंसर करेंगे। What is the full form of SMC? कौन है जो आप में से इसका सही आंसर बताएगा? एसएमसी का full form, come on guys you can do it. मैं सभी के चार्ट्स देख रहा हूं। एसएमसी का क्या होगा? वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश, यही तो आंसर चाहिए आपके तरफ से, बिल्कुल सही है। कोई गलत कर दिया किसी ने? किसी ने भी गलत नहीं किया, यानी कि सभी का यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। ओके गुड। तो बच्चा आपको जो है मैं एक चीज दिखाता हूं, ठीक है। आप में से एसएमसी कितने लोगों ने देखा है? ठीक है, आप में से एसएमसी कितने लोगों ने देखा है? एसएमसी का फुल फॉर्म होता है स्टेन मशीन कार्बाइन। क्या होता है बच्चों? Sten machine carbine. SMC का फुल फॉर्म होता है स्टेन मशीन कार्बाइन, जिसे स्टेन मशीन गन भी कहा जाता है। तो आप में से एसएमसी कितने लोगों ने देखा है? स्टेन मशीन कार्बाइन को देखा है आपने? स्टेन मशीन कार्बाइन को आपने देखा है? ओके, खुशी आपने नहीं देखा है। ओके, बाकी जिन्होंने नहीं देखा है उन सभी को मैं दिखा देता हूं बच्चों। यह है आपका स्टेन मशीन गन, ये इसको आप स्टेन मशीन गन बोलते हो या स्टेन मशीन कार्बाइन बोलते हो, याद रखना यह है SMC Sten machine gun. Okay, इस तरीके से होता है, सभी देख लेना। बिल्कुल छोटा हथियार है, ठीक है, बट इसमें जो है वो बुलेट्स ज्यादा भरी जाती है, तीस राउंड भरा जाता है इसमें, ठीक है। हथियार छोटा है लेकिन राउंड्स इसमें ज्यादा भरे जाते हैं और ये हथियार जो है वो नजदीकी लड़ाई क्षेत्र के लिए यूज किया जाता है। भैया जो नजदीकी लड़ाइयां होती है ना, ठीक है, जो नजदीकी लड़ाइयां होती है आपस में, आपस में जो लड़ाइयां होती है पास में, ठीक है, जो धक्का बुक्की वाली जो लड़ाइयां होती है ना, उस समय में इसका यूज किया जाता है एसएमसी का, स्टेन मशीन कार्बाइन, ठीक है। आपने इस हथियार को देखा होगा, आप में से किसी ने तिरंगा मूवी देखा है? तिरंगा, तिरंगा मूवी आप में से किसी ने देखा है? तिरंगा मूवी एवरीवन, आप में से किसी ने? हाँ, तिरंगा मूवी वगैरह पुरानी फिल्मों में इस तरीके से हथियारों का यूज किया जाता था। वो नाना पाटेकर जी ऐसे धर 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 गोली चलाते हैं, ठीक है। फाइटिंग में आपने कई सारे मूवीज में देखा होगा ये वाला, ठीक है। इसे बोला जाता है स्टेन मशीन गन या स्टेन मशीन कार्बाइन। और ये नजदीकी लड़ाई, जो नजदीकी पास वाली लड़ाइयां होती है ना, उसके लिए यूज किया जाता है। और जो लड़ाइयां पहाड़ों पे होती है, दूर दूर से जो लड़ाइयां होती है, उसके लिए काम का हथियार नहीं है, ठीक है। दूर वाली लड़ाई के लिए ये हथियार काम का नहीं है, पास वाली लड़ाई के लिए हथियार काम का है, ठीक है, याद रखना। मुकेश भाई इसका रेंज वगैरह मैं बता देता हूँ नेक्स्ट वाली क्लास में, ओके। चलो नेक्स्ट, अगला सवाल आपके सामने बच्चों, ग्रेनेड, हैंड ग्रेनेड का फटने का समय कितने सेकेंड का होता है? आंसर करेंगे, हैंड ग्रेनेड का फटने का समय कितने सेकेंड का होता है? चार सेकेंड, पांच सेकेंड, आठ सेकेंड या सात सेकेंड? हैंड ग्रेनेड का फटने का समय, लूसीफर वाले भाई सही है, एंड पूजा जाधव वगैरह सारे बच्चे, एंड यशु है, उसके बाद में विकास मौर्य है और अपना सुमित है, आ, और आ, बाकी सभी बच्चे बहुत बढ़िया, सभी आंसर कर रहे हैं। बच्चों ये है हैंड ग्रेनेड, आपने ये मूवी में देखा होगा इस तरीके से, ये जो इसकी सेफ्टी पिन है, है ना, ये जो रिंग आप देख रहे हो ना, ऐसे रिंग, ये जो रिंग है, ये जो इसको सेफ्टी पिन बोला जाता है। ऐसे जब आप इसको निकालते हो, ठीक है, और निकालने के बाद इसको पकड़ के आप ऐसे फेंक देते हो, तो भैया फेंकने के बाद इसका जो फटने का समय है वो है चार सेकेंड। तो चार सेकेंड में ये आपका फट जाता है, ठीक है, चार सेकेंड में ये आपका फट जाता है, ब्लास्ट हो जाता है, ठीक है, याद रखना चार सेकेंड में ये फटने का समय है इसका। यह है ग्रेनेड, ठीक है, हैंड ग्रेनेड, हैंड ग्रेनेड का मतलब हाथ से फेंका जाने वाला ग्रेनेड, ये है हाथ से फेंका जाने वाला ग्रेनेड। फटने का समय है चार सेकेंड, आपके पास चार सेकेंड का समय है, जितना फेंकना है उतना फेंक लो, अदरवाइज आपके पास ही फट जाएगा ये, अगर चार सेकंड के अंदर नहीं आपने ये किया तो। ओके, तो आंसर होगा चार सेकंड। चलो नेक्स्ट बच्चों, राइफल ग्रेनेड का फटने का समय कितने सेकंड का होता है? राइफल ग्रेनेड सर हाथ से नहीं निकाल सकते क्या? नहीं, हाथ से हाथ से थोड़ा सा निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन भाई ऐसे निकालना और मतलब समय चला जाएगा ना उसमें, तो भैया दांत से निकालो फेंक दो, ठीक है, इसमें टाइम कम जाता है। लेकिन आप उसमें एक हाथ से निकालोगे ऐसे, मतलब इसमें समय ज्यादा जाता है, पकड़ने में थोड़ा ग्रिप नहीं बैठता है हाथ का, ठीक है। लेकिन क्या होता है, दांत में जो है वो फंस जाता है बराबर, ऐसे ऐसे करो फेंक दो, ठीक है, तुरंत फास्ट में काम होता है। अगर हाथ से भैया बाया हाथ, इसको बाया हाथ से करोगे ना, बाया हाथ से ताकत नहीं लगती है। जब पिन को हम निकालते हैं ना, बाया हाथ से ताकत नहीं लगती है, ठीक है। और ऐसा भी नहीं कि आप इस ग्रेनेड को, ग्रेनेड को आप इधर बाएं हाथ में रखोगे तो भैया ग्रेनेड को बाएं हाथ से रखोगे और राइट से निकालने की कोशिश करोगे तो फिर इससे फेंकोगे, कितना दूर जाएगा बाया हाथ, बाया हाथ से कितना दूर जाएगा, बाया हाथ से ज्यादा दूर नहीं जाएगा ना वो, बाया हाथ से फेंक ही नहीं पाओगे आप। आ, अपना जो लेफ्ट है, लेफ्ट से फेंक पाओगे ज्यादा दूर, या तो लेफ्ट से निकालने में थोड़ी दिक्कत जाएगी, इसलिए जो है इसको दांत से निकाला जाता है, ऐसे तुरंत में हो जाएगा, ठीक है, मुंह में नहीं फटेगा। समय आपको मिलता है चार सेकेंड का, उतनी प्रैक्टिस होती है आपके पास चार सेकेंड की। आंसर करेंगे rifle grenade, rifle grenade everyone, क्या आंसर होगा सभी की तरफ से? चलो वेरी गुड भैया। कुछ हथियारे हैं, ठीक है, कुछ हथियार आपने हैंड ग्रेनेड देखा है, अभी मैं आप सभी को राइफल ग्रेनेड दिखाता हूं। बच्चों देख लीजिएगा, ये है राइफल ग्रेनेड, यानी कि आपके इस हथियार को जो है ना वो यहाँ पे ग्रेनेड लगा हुआ है, ठीक है, ये आपके हथियार को जो है यहाँ पे ग्रेनेड लगा हुआ है। मेरे सर के ऊपर देखो क्या लगा हुआ है, आपके हथियार को ग्रेनेड लगा हुआ है, और इसके फटने का समय है सात सेकेंड, ठीक है, सात सेकेंड में यह फटता है। कितने सेकेंड में? सात सेकेंड में। इस तरीके से आपके हथियार को जो है यहाँ पे ग्रेनेड लगाया जाता है। ओके, याद रखना, यह है राइफल ग्रेनेड, राइफल से फेंका जाने वाला ग्रेनेड राइफल ग्रेनेड, और हाथ से फेंका जाने वाला हैंड ग्रेनेड। ओके, तो इसका आंसर होगा सात सेकेंड, जिन्होंने भी बोला है सभी का सही है। चलो आगे बढ़ेंगे, अभी लास्ट क्वेश्चन है भैया, अब लास्ट क्वेश्चन है, उधर का भी समय हो चुका है। नजदीकी लड़ाई के दौरान में कौन सा हथियार का प्रयोग किया जाता है? नजदी, नजदीकी लड़ाई के दौरान में कौन से हथियार का प्रयोग किया जाता है? सभी बच्चे आंसर करेंगे। नजदीकी लड़ाई के दौरान में Sten gun, carbine, LMG, SMC, SLR, INSAS. Yashu भाई मैंने अभी आपको बोला था मैंने थोड़े टाइम पहले आप सभी को बताया था कि भैया नजदीकी लड़ाई के लिए कौन से हथियार का यूज किया जाता है। नजदीकी पास, जो पास में लड़ाइयां होती है, नजदीकी लड़ाइयां होती है, उसके लिए स्टेन गन कार्बाइन का यूज किया जाता है, ठीक है, जो कि मैंने आप सभी को यहाँ पे दिखाया भी था, ये वाला स्टेन गन कार्बाइन, ठीक है, या Sten machine carbine, Sten gun carbine. तो ये है नजदीकी लड़ाई क्षेत्र के लिए किया जाने वाला, इस्तेमाल किया जाने वाला हथियार स्टेन गन कार्बाइन। ओके, याद रखना, पास वाली लड़ाइयों के लिए स्टेन गन कार्बाइन का इस्तेमाल किया जाता है, अभी याद रखना। चलो बाकी आगे बढ़ेंगे सभी, अब मिलेंगे अपनी आठ बजे वाली क्लास में। चलो आठ तो यही बज गए, आठ बजे वाली क्लास में मिलते हैं। चलो अपने ऑब्जेक्टिव वाली क्लास में, ठीक है। चलो आ जाओ अभी आठ बजे वाली क्लास में, भर्ती वाली क्लास में मिलते हैं। तो अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय एवरीवन। चलो आ जाओ आठ बजे वाली क्लास।